नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इंडिया के वर्ल्ड कप से बाहर होने के बावजूद भी Indian cricket team को एक लाख बीस हजार डॉलर का Prize Money मिलेगा ICC की तरफ से? एक्चुअली में कभी आपने सोचकर देखा है कि जब भी ये वर्ल्ड कप होता है T20 का, सबसे ज्यादा पैसे कौन कमाता है? क्या winning team यहां पर सबसे ज्यादा profit कमाती है या फिर जो लोग टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं, या फिर वो देश जहां पर ये टूर्नामेंट होने लग रहा है, या फिर ICC इंटरनेशनल Cricket काउंसिल? आज के इस वीडियो में आइए समझते हैं business model क्या है इस T20 World Cup का।
It has been confirmed by the ICC now that the venue for the ICC Men's T20 World Cup 2021 has been shifted out of India to the UAE and Oman.
Corona की वजह से टूर्नामेंट को यूएई शिफ्ट कर दिया गया है।
सबसे बेसिक और सिंपल चीज से शुरू करते हैं जिसके बारे में शायद हर कोई जानता है, Prize Money. जो टीम इस T20 World Cup को जीतेगी उसे 1.6 मिलियन डॉलर्स का कैश प्राइज मिलेगा। जो लूजिंग फाइनलिस्ट टीम होगी उसे 8 लाख डॉलर का कैश प्राइज मिलेगा और जो दो सेमीफाइनलिस्ट होंगे हारने वाले उन्हें 4 लाख डॉलर का Prize Money मिलेगा। लेकिन इसके अलावा जो भी टीम सुपर 12 की स्टेज में कोई भी मैच जीतेगी उन्हें हर मैच की जीत के लिए 40,000 डॉलर का इनाम मिलेगा। यही रीजन है कि इंडिया वर्ल्ड कप से बाहर भी हो जाए लेकिन इंडिया 3 मैचेस जीतेगा तो 40,000 डॉलर पर मैच 120,000 डॉलर का कैश प्राइज इंडियन टीम को भी मिलेगा। टोटल में 5.6 मिलियन डॉलर्स का Prize Money है जो इस टूर्नामेंट में दिया जाएगा। और कौन इस Prize Money का खर्चा उठाएगा? ICC, इंटरनेशनल Cricket काउंसिल, जो दुनिया की गवर्निंग बॉडी है Cricket को लेकर। इसके अलावा ICC के कई और खर्चे होंगे। अंपायर की जो सैलरी होती है, कमेंटेटर की जो सैलरी होती है, ये सब भी ICC को ही पे करनी पड़ती है क्योंकि ये पूरा टूर्नामेंट ICC ही ऑर्गेनाइज करवा रहा है। ICC ने एक एलीट पैनल बनाया है अंपायर्स का और जो कमेंटेटर्स है उन्हें 3 कैटेगरीज में डिवाइड किया। एग्जाम्पल के तौर पे बताऊं तो एक अंपायर की साल भर की सैलरी हो सकती है पैंतीस हजार डॉलर से लेकर 45,000 डॉलर्स के बीच में, यानी अप्रोक्सीमेटली 24 लाख टू 31 लाख रुपए की सैलरी। और इसके अलावा इन्हें हर मैच के लिए अंपायर्स को अलग से फीस भी मिलती है। हजार डॉलर की ऑन एवरेज एक T20 मैच की सैलरी होती है अंपायर की। लेकिन इन सब खर्चों के लिए ICC को पैसा कहां से मिलता है? क्या सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है ICC के लिए जब ये वर्ल्ड कप कराया जाता है? तो सबसे पहला कमाई का जरिया है इनके लिए ब्रॉडकास्टिंग राइट्स, जो ये टीवी चैनल्स और स्ट्रीमिंग सर्विसेज को देते हैं। बेसिकली परमिशन कि वो अपने चैनल्स पर इस मैच की स्ट्रीमिंग कर सकते हैं जिस पर आप देख सकें इस मैच को। इसके बदले ये टीवी चैनल्स और स्ट्रीमिंग सर्विसेज पैसे देते हैं ICC को। फॉर एग्जाम्पल, आप सारे मैचेस आज के दिन स्टार स्पोर्ट्स पर देखते हैं क्योंकि ICC ने एक डील कर रखी है स्टार स्पोर्ट्स के साथ कि जितने भी मेजर टूर्नामेंट्स होंगे ICC के, सब के सब स्टार स्पोर्ट्स चैनल पे ही देखने को मिलेंगे। अंटिल 2023 ये डील करी गई है। इसके बदले स्टार स्पोर्ट्स ने ICC को 1.98 बिलियन डॉलर्स दिए हैं, ऑलमोस्ट 14,000 करोड़ रुपए। इसके अलावा ICC को पैसा मिलता है अपने स्पॉन्सर्स से। निसान, MRF tyres, booking dot com, Byju's और एमिरेट्स, ये ग्लोबल पार्टनर्स हैं T20 World Cup 2021 के। तो ये टॉप कंपनीज हैं जो स्पॉन्सर कर रही हैं। इन कंपनीज की एड हो जाती है जिसके बदले ये ICC को पैसे देते हैं स्पॉन्सरशिप के। कई अलग-अलग टाइप के स्पॉन्सर्स होते हैं जिन्हें अलग-अलग कैटेगरीज में भी डिवाइड किया जाता है, जैसे कि global partners, category partners, social media partners. अब एग्जैक्टली कितना पैसा आता है इन स्पॉन्सरशिप से ICC के पास, ये फिगर पब्लिकली अवेलेबल तो नहीं है, लेकिन वीडियो के बाद में मैं आपको कुछ अंदाजा जरूर बताऊंगा स्पॉन्सरशिप्स के पैसों का। लेकिन जो भी अभी तक मैंने आपको बताया है ये सब ICC के पर्सपेक्टिव से बताया है। अब समझते हैं सारी चीजों को Hosting Country के पर्सपेक्टिव से, यानी जिस देश में ये टूर्नामेंट कराया जा रहा है उस देश को क्या मिलता है, उस देश की सरकार को क्या मिलता है। इसका जवाब इतना सीधा साधा नहीं है, बहुत से इनडायरेक्ट बेनिफिट्स हैं जिन्हें कैलकुलेट करना थोड़ा मुश्किल है। अगर डायरेक्टली बात करें तो ऑब्वियसली टूरिज्म का पैसा, जिस भी देश में वर्ल्ड कप को होस्ट कराया जाता है स्टेडियम में मैचेस को देखने फॉरेनर्स भी आते हैं, और जब टूरिस्ट आ रहे हैं उस देश में तो ऑब्वियसली टूरिज्म के साथ पैसा भी आता है। शॉर्ट टर्म में बहुत सी इंप्लॉयमेंट जनरेट होती है, क्योंकि इतने सारे टूरिस्ट आने लग रहे हैं उस देश में। स्टेडियम के आसपास जो भी रेस्टोरेंट्स हैं, बार्स हैं, होटल्स हैं, उनका business बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। सारे होटल्स बुकड आउट हो जाते हैं, सारे रेस्टोरेंट्स में फुल हाउस मिलता है आपको। तो ऑब्वियसली इससे देश की इकोनॉमी पर, देश के जीडीपी पर पोटेंशियली एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ता है। इसके अलावा अगर ये देश बाकी दुनिया को दिखा पाता है कि इन्होंने सक्सेसफुली एक वर्ल्ड कप होस्ट कर लिया है, तो देश की स्टेबिलिटी जाहिर होती है, सॉफ्ट पावर बढ़ती है देश की, जिसकी वजह से और लोग इन्वेस्ट करना चाहेंगे देश में, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स बढ़ेंगे। और वर्ल्ड कप की प्रिपरेशन के दौरान इंफ्रास्ट्रक्चर को तो अपग्रेड करना ही पड़ता है, अच्छी सड़कें बनानी पड़ती हैं, साफ सफाई मेंटेन करनी पड़ती है। जैसे कि दिल्ली में जब 2010 में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे तो पूरे शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर में एक बड़ा बदलाव दिखा था। लेकिन इन सब चीजों को करने में, इंफ्रास्ट्रक्चर को अपग्रेड करने में, टूर्नामेंट के लिए प्रिपेयर करने में खर्चा भी लगता है एक कंट्री को। इसके अलावा आप जानते हैं कि सबसे बड़ा खर्चा क्या करना पड़ता है एक देश को जब वर्ल्ड कप होस्ट किया जाता है तो tax exemptions. T20 World Cup के दौरान अक्सर जिस देश में वो T20 World Cup होने लग रहा है वो देश टैक्स एग्जेम्पशन देता है ICC को। और ये सिर्फ Cricket के लिए नहीं है, FIFA World Cup के दौरान भी यही होता है। जो भी देश Hosting Country बनता है FIFA World Cup के लिए, वो देश एक टैक्स फ्री जोन डिक्लेयर कर देता है FIFA के लिए, और मिलियंस ऑफ डॉलर्स में टैक्स एग्जेम्पशंस दी जाती हैं। इनफैक्ट Football World Cup में तो ये गिवन कंडीशन है कि जो भी देश होस्ट बनने की बिड जीतेगा उन्हें टैक्स एग्जेम्पशन ग्रांट करनी पड़ेगी FIFA को। फॉर एग्जांपल 2006 का वर्ल्ड कप जर्मनी में हुआ था FIFA का, तब एस्टिमेट किया जाता है कि अराउंड 250 मिलियन यूरोस की टैक्स एग्जेम्पशन दी गई थी जर्मन सरकार के द्वारा FIFA को। लेकिन एक सरकार के पर्सपेक्टिव से फायदा यह है कि ओवरऑल जो टूरिज्म से रेवेन्यू आ रहा है वो इससे ज्यादा ही हो जाता है। जैसे कि सेम 2006 के FIFA World Cup में जर्मन सरकार ने रिपोर्ट किया कि वर्ल्ड कप की वजह से जो टूरिज्म रेवेन्यू आया था वो 400 मिलियन डॉलर के आसपास था। तो यहां पर एक क्लियर कट profit हुआ सरकार के लिए। अब बात यह है दोस्तों कि हर देश इतना फॉर्चुनेट नहीं होता। जैसे कि 2014 में जब FIFA World Cup हुआ था ब्राजील में, तो बहुत सारा अननेसेसरी कंस्ट्रक्शन किया गया था, ढेरों प्रोटेस्ट हुए थे, करप्शन के एलिगेशंस भी लगे थे और ब्राजील को कहा जाता है कि ओवरऑल लॉस उठाना पड़ा था ये वर्ल्ड कप कराने की वजह से। जो खर्चा ब्राजील की सरकार ने उठाया था वो 15 बिलियन डॉलर्स का था, लेकिन सिर्फ 13.2 बिलियन डॉलर्स का profit एस्टिमेट किया गया था। साथ ही साथ ढेरों प्रोटेस्ट हुए थे जब सरकार को क्रिटिसाइज किया गया था कि सरकार स्टेडियम्स पर पैसे क्यों बर्बाद कर रही है, जबकि एजुकेशन और हेल्थ केयर के लिए वहां पर डेस्परेट नीड थी ब्राजील में। सिमिलर सिचुएशन बताया जाता है कि साउथ अफ्रीका में भी हुई थी जब FIFA world cup South Africa में करवाया गया था। हालांकि दोनों देशों की सरकारें कहती हैं कि जब उनके देश में वर्ल्ड कप हुआ था तो वो एक सक्सेस था। अब आज के दिन जो T20 World Cup हो रहा है इसकी कहानी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है अगर आप Hosting Country के पर्सपेक्टिव से देखो तो। ओरिजिनली प्लान किया गया था कि ये वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया में होगा, लेकिन उसके बाद कोविड नाइनटीन पैंडेमिक आ गया। इसकी वजह से ये वर्ल्ड कप पहले तो पोस्टपोन कर दिया गया। ये ओरिजिनली 2020 में होना था, अब 2021 में हो रहा है। फिर इंडिया ने ऑफर किया कि इंडिया में होस्ट कर लेते हैं इस वर्ल्ड कप को 2021 में, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स हो गई। न्यूज़पेपर्स में रिपोर्ट्स आई कि BCCI को 906 करोड़ रुपए का भारी टैक्स भरना पड़ सकता है अगर सेंट्रल गवर्नमेंट पूरी टैक्स एग्जेम्पशन नहीं देती इस ICC वर्ल्ड कप को होस्ट करने की। तो अगर सरकार पार्शियल टैक्स एग्जेम्पशन देती है तो भी BCCI को 227 करोड़ रुपीस का टैक्स पे करना पड़ सकता है इस T20 World Cup को होस्ट करने के लिए। इंटरेस्टिंग चीज यह है दोस्तों कि इंडियन गवर्नमेंट हमेशा काफी स्लो रही है इन चीजों में, टैक्स एग्जेम्पशन ऑफर करने में। 2011 में भी जब 50 ओवर वर्ल्ड कप कराया गया था इंडिया में, मनमोहन सिंह की सरकार ने टैक्स एग्जेम्पशन को लास्ट मिनट तक अप्रूव नहीं किया था, लेकिन at the very last minute उसे फिर भी ग्रांट कर दिया गया था जब प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह ने इंटरवीन किया था। तो उसके बाद 2016 में जब इंडिया ने T20 World Cup होस्ट किया था तब नरेंद्र मोदी की सरकार ने सिर्फ 10% टैक्स एग्जेम्पशन दी थी। तो ICC ने 23.75 मिलियन डॉलर्स अपने पास विदहेल्ड कर लिए थे जो BCCI को मिलने थे। और ये एक ऐसा इशू है इन दोनों के बीच में, ICC और BCCI के बीच में, जो आज तक रिजॉल्व नहीं हुआ है। जैसा मैंने आपको FIFA के बारे में बताया था, ऐसा ही ICC के साथ भी है। ICC कोशिश करता है कि पहले ही टैक्स एग्जेम्पशन को सिक्योर करा ले जिस भी देश में वो वर्ल्ड कप को होस्ट करने वाला है, उसी के बाद ही उस देश को होस्टिंग के राइट्स दिए जाएं। लेकिन BCCI फेल हो गया टैक्स एग्जेम्पशन को सिक्योर करने में इंडियन गवर्नमेंट से। इसी के बाद ही फैसला लिया गया कि इस T20 World Cup को यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और ओमान में होस्ट कराया जाएगा, ऐसा माना जाता है। ऑफिशियली कहें तो BCCI ने एक ही रीजन दिया है, कोविड सिक्योरिटी और सेफ्टी का कंसर्न, जिसकी वजह से इंडिया में नहीं हुआ ये वर्ल्ड कप बल्कि यूएई और ओमान में कराया गया। लेकिन कई एक्सपर्ट्स मानते हैं कि टैक्स का पैसा बचाना यहां पर मेन पर्पस था। अब चीजों को BCCI के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। BCCI इंडिया की cricketing बॉडी है, ICC से अलग है, तो BCCI के पास अपने जरिए हैं कमाई के। पहला है, इन्हें ब्रॉडकास्टिंग रेवेन्यू शेयर मिलता है ICC से। ICC हर cricketing बोर्ड के साथ ये करता है, कुछ हिस्सा कमाई का अपना बांट देता है बाकी cricketing बोर्ड्स में। लेकिन BCCI का भी मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है स्पॉन्सरशिप्स। जो मेन किट स्पॉन्सर है BCCI का वो है एमपीएल स्पोर्ट्स। 2023 तक इन्होंने डील कर रखी है, तो BCCI इन्हें राइट देता है कि ये मर्चेंडाइज सेल कर सके। इसके लिए एमपीएल का बेस प्राइस है 65 लाख रुपीस पर मैच और 3 करोड़ रुपए पर साल जो BCCI को दिए जाते हैं। अब ये मर्चेंडाइज पार्टनर अलग है जर्सी स्पॉन्सर से। जर्सी स्पॉन्सर वो होता है जो Indian cricket team की जर्सी के ऊपर प्रिंट होता है जिस कंपनी का नाम, इस केस में वो है बाईजूस। अब Indian cricket team के जर्सी स्पॉन्सर्स की भी एक बड़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री रही है। सबसे लंबे समय के लिए जो कंपनी जर्सी स्पॉन्सर रही थी Indian cricket team के लिए वो थी सहारा। इन्होंने 2003 में शुरू किया था और 2013 तक ये जर्सी स्पॉन्सर रहे थे। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट यहां पर, 2003 में जो Cricket World Cup हुआ था वहां पर Indian cricket team की जर्सी पर कोई भी स्पॉन्सर नहीं था। ऐसा इसलिए क्योंकि ICC ने एक रूल रख रखा है, ICC जो भी स्पॉन्सर्स लेगा अपने, बाकी कोई भी Cricket बोर्ड उनके कंपटीशन में कोई स्पॉन्सर नहीं ले सकता। तो ICC का उस समय में मेन स्पॉन्सर था साउथ अफ्रीकन एयरलाइंस, और सहारा कंपनी भी एयरलाइन business में इन्वॉल्व थी, इसलिए एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट था यहां पर, इसलिए इंडियन टीम की जर्सी पर कोई भी स्पॉन्सर नहीं था। 2013 तक सहारा स्पॉन्सर रहा, उसके बाद स्टार इंडिया 3 साल के लिए स्पॉन्सर बना, फिर ओप्पो 2 साल के लिए और अब बायजूस। ओवरऑल देखें तो रिपोर्ट्स के अनुसार एस्टिमेट किया जा रहा है कि BCCI सिर्फ इस T20 World Cup से 12 मिलियन डॉलर्स के आसपास कमाएगी। तो अभी तक आपने इस Business Model को देखा ICC, hosting country और BCCI के पर्सपेक्टिव से। और कौन बचा? Broadcaster, यानी जिस टीवी चैनल पर इन मैचेस को दिखाया जा रहा है। हमारे केस में है ये टीवी चैनल स्टार स्पोर्ट्स। जैसा मैंने वीडियो के शुरू में बताया था आपको, स्टार स्पोर्ट्स ने काफी मिलियंस ऑफ डॉलर्स दिए हैं ICC को ये ब्रॉडकास्टिंग राइट्स लेने के लिए। तो स्टार स्पोर्ट्स कहां से पैसा कमाता है? इसका जवाब भी है दोस्तों, स्पॉन्सर्स। इस प्रेजेंट T20 World Cup के लिए मेन स्पॉन्सर्स हैं स्टार स्पोर्ट्स के बायजूस, ड्रीम इलेवन, विमल और कोका कोला। एक इंटरेस्टिंग चीज यहां पर, 2700 सेकंड्स कमर्शियल एयर टाइम दिया जाता है एक T20 World Cup cricket मैच के लिए। मतलब एक मैच जो आप वर्ल्ड कप का देख रहे हो उसमें 2700 सेकंड्स ऑफ एडवर्टाइजमेंट्स आप देखते हो, लेकिन IPL में यही टाइम दिया जाता है 3000 सेकंड्स का। अगर कभी आपने नोटिस किया हो तो IPL में ज्यादा एड्स दिखाई जाती हैं टीवी चैनलों पर T20 World Cup के कंपैरिजन में। एग्जैक्टली क्या रेट होता है इन स्पॉन्सरशिप्स का, रिपोर्ट किया गया है कि इस वर्ल्ड कप के लिए around 10 to 11 lakh rupees for every 10 seconds of ad अगर किसी कंपनी को ऐड देनी है 10 सेकंड की, तो को प्रेजेंट करना है अगर किसी कंपनी को ये टूर्नामेंट तो 55 टू 60 करोड़ रुपीस एस्टिमेट किए गए हैं और एसोसिएट स्पॉन्सरशिप के लिए 30 टू 40 करोड़ रुपीस एस्टिमेट किए गए हैं। यह अनुमान लगाया गया है कि Broadcaster इस केस में 1200 टू 1250 करोड़ रुपीस का एड रेवेन्यू एक्सपेक्ट कर सकता है कमाना इस स्पेसिफिक T20World Cup से। टीवी चैनल स्टार स्पोर्ट्स है तो ऑनलाइन ब्रॉडकास्टिंग के राइट्स दिए गए हैं डिज्नी प्लस हॉटस्टार स्ट्रीमिंग ऐप को। अब यहां पर आप क्लियरली देख सकते हो कि IPL क्यों ज्यादा प्रॉफिटेबल होता है। सिंपल रीजन, हर एक मैच में ज्यादा इन्वेंट्री दी जाती है एड्स के लिए। इसका मतलब है ज्यादा स्पॉन्सरशिप का पैसा आएगा IPL में। और अगली बारी आपके मन में सवाल उठे IPL पर इतना ज्यादा क्यों फोकस किया जाता है, तो इसका सीधा सीधा जवाब यहां पर है। उम्मीद करता हूं ये थोड़ा सा अलग टाइप का वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही बिजनेस मॉडल्स पर और वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स में लिखकर बता सकते हैं कि और कौन सी कंपनीज या कौन सी ऐसी चीजों के business model डिटेल में देखना चाहेंगे।